में हम लोग Carnot Principle को पढ़ेंगे, समझेंगे, उसके प्रूफ को देखेंगे, ऑल पॉसिबिलिटीज देखेंगे कैसे वो संभव हो सकता है और कैसे नहीं संभव हो सकता है। इसके अलावा ई एस सी गेट में आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखेंगे जिससे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है ई एस सी में खासकर। इन सारी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और मन लगा के इसको देखें। तो बिना समय गंवाए हुए स्टार्ट करते हैं। मैं हूं अभिनंदन कुमार आज़ाद और आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shanti classes ASKAzad mechanical engineering में। तो चलिए स्टार्ट करने से पहले आप लोग के स्क्रीन पे एक कमेंट्स को मैं लेकर आया हूं जिसमें एक बच्चे ने डिमांड किया है Thermodynamics का जो कॉन्सेप्ट मैं पढ़ा रहा था, लेक्चर चल रहे थे, उसको कंटिन्यू करने के लिए कहा गया है। तो पहले तो बहुत बहुत क्षमा आप लोगों से कि इसको बीच में रोक दिया गया था। उसका रीज़न आप जानते हैं कि मैं काफ़ी थोड़ा सा बिजी रहता हूँ अपने ऑफलाइन क्लासेज में। तो ऑनलाइन क्लासेज भाई जब जैसे भी लगता है कि वीडियो कम चल रहा है या नहीं देखा जा रहा है उसको मैं रोक देता हूँ, ठीक है। तो आप लोगों से भी आग्रह है कि थोड़ा सा इसको शेयर कीजिए, ठीक है। जब तक इसको ज़रूरतमंद लोगों तक नहीं पहुँचाएंगे, मुझे नहीं लगेगा कि इससे फ़ायदा हो रहा है, तो उसको कंटिन्यू मैं नहीं करता हूँ। फिर ऑफलाइन क्लासेज में काफ़ी बिजी रहता हूँ तो फिर समय नहीं निकाल पाता हूँ मैं, ठीक है। तो आप लोगों से आग्रह है कि इसको शेयर जरूर करिएगा भाई। वीडियो शुरू करने से पहले इसको लाइक कर दीजिए, जो भी आपके फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप हैं जिसमें भी एजुकेशनल ग्रुप है सब में शेयर कर दीजिए। चलिए बिना समय के बाद स्टार्ट करते हैं। और हाँ, यदि आप लोगों को कुछ क्वेश्चन रहे तो पूछिए, हो सकता है अगली बार आपका पिक्चर और आपका कमेंट को पिक किया जाए नेक्स्ट वीडियो में। तो निश्चित रूप से कोई क्वेश्चन रहे, कोई अप्रिसिएशन रहे, कुछ कमेंट रहे, कुछ भी रहे तो उसको आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Carnot Principle. इससे पहले हम लोग carnot cycle को देख चुके हैं। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जब सबसे पहले जाके उसको देखिए, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाइए, Thermodynamics का कोर्स खोलिए और उसमें स्टेप बाय स्टेप सारे वीडियोस को देख के आइए ऊपर से, ठीक है। तभी आपको मज़ा आएगा, समझने में भी मज़ा आएगा। और अलग अगर आपको बस यही कॉन्सेप्ट डायरेक्टली देखना है, बाकी आप सब कुछ जानते हैं, खैर हर किसी को लगता है कि वो सब कुछ जानता है, पर ऐसा होता नहीं है, तो आपको देखना जरूर चाहिए। पर फिर भी अगर आप इसको यहीं से शुरू करना है तो कोई बात नहीं, हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो कार्नोट भगवान क्या कहते हैं? हाँ, ये कार्नोट हमारे लोगों के लिए भगवान ही है। तो कार्नोट भगवान कहते हैं कि इट इज इम्पॉसिबल, ये बिल्कुल संभव नहीं है, for an irreversible engine to have an efficiency greater than reversible engine working between same reservoir. अगर सेम रिजर्वायर के बीच एक रिवर्सिबल इंजन काम कर रहा है और एक इरिवर्सिबल इंजन काम कर रहा है, तो ये कभी भी पॉसिबल नहीं है कि एक इरिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी रिवर्सिबल से ज़्यादा हो जाए। या फिर इसी को उलट के कहें कि सेम टेम्परेचर डिफरेंस के बीच अगर एक रिवर्सिबल इंजन काम कर रहा है और एक इरिवर्सिबल इंजन काम कर रहा है तो रिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी सदैव इरिवर्सिबल से ज़्यादा होगी। या इसी बात को हम उलट के कह सकते हैं क्या भाई कि अगर सेम टेम्परेचर लिमिट के बीच दो रिवर्सिबल इंजन काम कर रहा तो उसका जो इफिशियंसी होगा वो सेम होगा, क्योंकि मैक्सिमम इफिशियंसी होनी है उसकी रिवर्सिबल इंजन की। तो जितने भी रिवर्सिबल इंजन है, जो भी ऑल पॉसिबल रिवर्सिबल इंजन है, जो भी तुम बना चुके हो या जो भी बनाओगे, रिवर्सिबल इंजन बना पाना ऐसे आसान काम नहीं है, पर फिर भी अगर तुम रिवर्सिबल इंजन बना लेते हो तो सबकी इफिशियंसी क्या रहेगी भाई, अगर सेम टेम्परेचर लिमिट में तुम काम कर रहे हो तो सेम ही इफिशियंसी उन दोनों सभी की रहने वाली है। और बच्चों मैंने कारण भी लिख दिया है, बिकॉज काहे भाई, क्योंकि जितने भी इरिवर्सिबल इंजन है उसके अंदर क्या होता है भाई, तो इंटरनल एंट्रोपी जनरेशन। क्या होता है भाई, तो इंटरनल एंट्रोपी जनरेशन, अंदर ही एंट्रोपी पैदा हो रहा है, अंदर ही ऐसे ही एनर्जी के फॉर्म क्रिएट हो जा रहे हैं जिसका हम फर्दर यूज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये करता कौन है, तो इरिवर्सिबल इंजन का ये प्रॉपर्टी है कि उसके अंदर एंट्रोपी जनरेशन होगा ही होगा, यानी ऐसे अनयूजुअल फॉर्म ऑफ एनर्जी बनेगा जिसका हम फर्दर यूज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसको न्यूमेरिकल और मैथमेटिकल फॉर्म में मैंने लिख दिया है। फर्स्ट क्या है, तो कहता है efficiency of irreversible engine is never greater than the efficiency of reversible engine. या फिर इसको उल्टा लिखो कि भाई इरिवर्सिबल इंजन की इफिशियंसी सदैव रिवर्सिबल इंजन से कम होगी, लेकिन कंडीशन मत भूल जाना मेरे दोस्तों, आपको बेवकूफ़ ना बना दे, ठीक है। कंडीशन क्या है कि वो सेम रिजर्वायर के बीच काम करे या सेम टेम्परेचर लिमिट के बीच काम कर रहा हो, तभी जाके इरिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी सदैव रिवर्सिबल इंजन से कम होगी। या फिर सेकंड बात कहूँ कि दो रिवर्सिबल इंजन जो सेम टेम्परेचर लिमिट के बीच काम कर रहा है उन दोनों की एफिशिएंसी क्या होगी, सेम होगी, ठीक है। आप कहोगे सर हम आपकी बात क्यों मान लें, ठीक है। तो अब हम इसको करेंगे प्रूफ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं प्रूफ इसका। तो सबसे पहला प्रूफ देखते हैं। सबसे पहला प्रूफ क्या था भाई, कि कोई भी इरिवर्सिबल इंजन ऐसा नहीं जिसकी एफिशिएंसी रिवर्सिबल से ज़्यादा हो जाए। तो चलो पहले मैं इसका डायग्राम बनाकर दिखाता हूँ कि मैंने सेम टेम्परेचर लिमिट के बीच एक T H higher temperature limit है और T L lower temperature limit है, ठीक है। इन दोनों के बीच मैंने दो इंजन चलाए हैं, ठीक है। दोनों का भाई टेम्परेचर लिमिट क्या है भाई, तो सेम सेम है, ठीक है। एक है इरिवर्सिबल इंजन और एक है रिवर्सिबल इंजन, दो इंजन मैंने चला रखा है, ठीक है। दोनों के साथ सारी घटनाएं सेम हो रही है, यानी कि वो हायर टेम्परेचर से दोनों के दोनों क्यू ही एनर्जी ले रहा है, ठीक है, ठीक है। और दोनों के दोनों जो हो रहा है वो लोअर टेम्परेचर पे सेम एनर्जी को इमिट कर रहा है, ठीक है, यानी रेडिएट कर रहा है, निकाल रहा है, वो रिजेक्ट कर रहा है, ठीक है। रिवर्सिबल वाला भी, रिवर्सिबल को मैंने आई रिवर्सिबल बोल दिया, क्यू रिवर्सिबल बोल दिया, सेम रहेगा कोई जरूरी नहीं है, हमने सेम एनर्जी दिया है इसको, सेम हीट दिया है। अब रिलीज वो जितना कर ले, हम तो भाई टेम्परेचर लिमिट तो सेम दे रहे हैं, हम तो चाहते हैं मैक्सिमम हमको वर्क डन करके दे, हम थोड़ा ना चाहते हैं कि वो हीट को जाया करे, लेकिन जो करेगा तो इसको मैंने लिख दिया heat rejection of irreversible engine, heat rejection by reversible engine, ठीक है, और ये work done by irreversible engine और ये है work done by reversible engine, ठीक है। हाँ, दोनों जो है वो सेम टेम्परेचर लिमिट के बाद बीच काम कर रहा है। यहाँ पे टी एच है हायर टेम्परेचर लिमिट और टी एल है लोअर टेम्परेचर लिमिट, ठीक है। यहाँ तक कि मैंने ये भी मान रखा है कि, कि हायर टेम्परेचर लिमिट से दोनों सेम हीट ले रहा है, हम उसको ज़बरदस्ती दे रहे हैं क्योंकि यहाँ पे स्टार्टिंग है तो यहाँ पे हम मान सकते हैं, बाकी उसके बाद इंजन क्या करेगा मुझे क्या पता, ठीक है। अब इतना मान लिया है तो ये भी मान लेते हैं कि यदि तुमको लगता है, यदि तुमको लगता है कि भैया इरिवर्सिबल की इंजन की एफिशिएंसी रिवर्सिबल से ज़्यादा होती है, तो देखिए मान लेते हैं, मान के देखते हैं कि ठीक है भाई तुम्हारे बात सही, जा तुम्हारे बात तो सही, तुम भी खुश रहो। तो देखते हैं भाई कि हो भी सकता है कि नहीं। तो ऐसा है तो एफिशिएंसी क्या होता है भाई, एफिशिएंसी का डेफिनेशन क्या होता है, work done by heat added. तो वर्क डन कितना किया ये, तो ये इरिवर्सिबल वाला जो इंजन है वो वर्क डन किया है डब्ल्यू इरिवर्सिबल, ठीक है, और हीट इसको कितना दिया है भाई, तो क्यू, तो डब्ल्यू इरिवर्सिबल बाई क्यू ये जो होगा वो बड़ा होना चाहिए किससे भाई, तो डब्ल्यू रिवर्सिबल बाई क्यू, ठीक है। दोनों की एफिशिएंसी निकाली, जो एफिशिएंसी तुमने मान रखी है कि बड़ी होगी तो बड़ी मैंने मान ली है, ठीक है। अब नीचे क्यू क्यू वाला दोनों में कट गया, तो क्या आया भाई, ध्यान रखो मैं फिर से बताता हूँ पढ़ने का तरीका क्या है भाई, कि आप अपने सामने नोटबुक खोल के रखिए, उसको नोट करते जाइए, ठीक है। बस ये फिल्म नहीं चल रहा, देखते जाओगे तो पल्ले नहीं पड़ेगा, ऊपर ऊपर से निकल जाएगा, ठीक है। वीडियो को रोको, पॉज करो, उसको नोट करो, उसको रिकॉल करो, उसके बाद आगे बढ़ो, क्योंकि ऑनलाइन पढ़ना ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन क्या करोगे, पैसा बचेगा ना इसमें, पैसा बच रहा तो महीना ज़्यादा लगेगा, ठीक है। तो देखिए क्या है भाई, तो ई तय है भाई, ऐसे भी समझो दोस्त कि इरिवर्सिबल भाई सेम टेम्परेचर लिमिट पर काम करवा रहे हो, सेम हीट दे रहे हो उसको, ठीक है, तो जाहिर सी बात है रिवर्सिबल ज़्यादा काम करेगा, इरिवर्सिबल कम करेगा, क्योंकि इरिवर्सिबल में क्या होगा भाई, तो कुछ एंट्रोपी जनरेशन भी होगा, तो कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी वेस्ट में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है भाई, तो यहाँ पे जो बर्डन आएगा, ठीक है, अगर तुमने इरिवर्सिबल का ज़्यादा मान लिया तो उसका बर्डन भी ज़्यादा आने वाला है, ठीक है। अब मान लिया तो समझ लो यहीं पर गलती हो ही रहा, पर फिर भी तुम कह रहे हो कि नहीं भाई हमारी एफिशिएंसी इरिवर्सिबल ज़्यादा, तो जिसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी जाहिर सी बात है वो बर्डन ज़्यादा करके देगा सेम हीट में, अरे हीट उसको सेम सप्लाई कर रहे हो तो बर्डन वो ज़्यादा करके देगा जिसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। तो जाहिर सी बात है इरिवर्सिबल का बर्डन ज़्यादा आया है क्योंकि उसकी, उसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। अब कहते हैं कि यदि ऐसी बात है तो, अगर तुमको लगता है कि ऐसी बात है तो भैया ये भी तो तय है कि ये भी तो होने वाला है कि हम ऐसा कर सकते हैं कि देखो जो प्रोसेस यहाँ हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, तो ये क्यू जो है वो डब्ल्यू रिवर्सिबल और क्यू रिजेक्शन रिवर्सिबल के बराबर है, है ना जी। क्यों बराबर है भाई? एनर्जी कंजर्वेशन। तो यही सी एनर्जी कंजर्वेशन, कंजर्वेशन से मैं एक और रेफ्रिजरेटर की रचना करता हूँ, ठीक है। ये क्या है रेफ्रिजरेटर? यहाँ तो जो इरिवर्सिबल इंजन काम कर रहा था वही इरिवर्सिबल इंजन है, ठीक है। कि यहाँ से हीट लिया क्यू, ये इरिवर्सिबल इंजन है तो यहाँ पर रिजेक्ट करेगा कितना हुआ तो क्यू आर इरिवर्सिबल, और यहाँ पे इसने वर्क डन किया है कितना हुआ तो डब्ल्यू इरिवर्सिबल, डब्ल्यू इरिवर्सिबल जाहिर सी बात है रिवर्सिबल वर्क डन से ज़्यादा है। तो हमने क्या किया है, तो हमने किया कि देखो एक रेफ्रिजरेटर की रचना की है हम लोगों ने, जो यहाँ से लोअर हीट से, लोअर टेम्परेचर से एक हीट को ले रहा है जो कि क्यू आर रिवर्सिबल के बराबर था, जो कि यहाँ था, ठीक है। अब कहता है कि देखो ये जो इरिवर्सिबल जो वर्क डन है वो रिवर्सिबल से ज़्यादा है, तो इसमें से थोड़ा सा वर्क डन निकाल लो, ठीक है, थोड़ा सा निकाल लो वर्क डन, और थोड़ा सा कितना निकालो तो डब्ल्यू रिवर्सिबल के बराबर निकालो, डब्ल्यू रिवर्सिबल से ज़्यादा है तो उसमें से उतना निकाल लो और निकाल के इसको दे दो। तो एनर्जी कंजर्वेशन से कहेगा कि ये और ये एनर्जी को जोड़ेंगे तो ये आएगा, तो दोनों जुड़ा और कितना एनर्जी रिलीज करेगा भाई, तो क्यू के बराबर रिलीज करेगा। एनर्जी कंजर्वेशन ही है कि ये दोनों का जो अमाउंट है वो इतना ही है जो कि इतने के बराबर है, तो जाहिर सी बात दोनों मिलकर कितना जनरेट करेगा, तो क्यू के बराबर हीट को जनरेट करेगा, ठीक है। यहाँ की एक्स्ट्रा कुछ वर्क नेट मिल भी जाएगा हमको, नहीं मिलेगा क्योंकि हम थोड़ा सा ही भाई डब्ल्यू इरिवर्सिबल जो है वो रिवर्सिबल से ज़्यादा है, अगर ज़्यादा है तो जितना एक्स्ट्रा है उसने हम उसको हमने इसको दे दिया और बाकी जो बच जाएगा वो नीचे आ गया, ठीक है। तो बच गया उसको नीचे ले आया है, उसी को हमने वर्क नेट कहा है, जो कि जाहिर सी बात है पॉजिटिव होगा कि कुछ ना कुछ हमको बर्डन मिल रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि यहाँ से क्यू ये रिजेक्ट करेगा और ये जो रिवर्सिबल इंजन चल रहा था उसको क्यू चाहिए था, और ये क्यू ले कहाँ से रहा था भाई, तो ये हायर टेम्परेचर से ले रहा था। मैंने कहा कि देखो तुम रिजर्वायर से क्यों ले रहे हो, हमारे पास ये हमारा इंजन जो जनरेट कर ही रहा है, तुम यही वाला हीट को ले लो। तो हमने इसी हीट को घुमा के इसको दे दिया, यानी कि हमको रिजर्वायर के ऊपर ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमारा जो इंजन ये रिवर इरिवर्सिबल इंजन है वो रिवर ये जो यहाँ पे रेफ्रिजरेटर मैंने बनाया उसी के जो रिजेक्शन हीट है उसी से काम चल जा रहा है। तो देखो मैंने क्या कर दिया यहाँ पे, यहाँ पे मैंने कमाल करके रख दिया है। हमने एक ऐसा इंजन बनाया है जो एक ही रिजर्वायर के बीच काम कर रहा है और हमें हीट भी सॉरी हमें वर्क डन भी करके दे रहा है। यहाँ से इसने हीट लिया, यहाँ से रिजेक्ट किया, उसी रिजेक्शन वाले हीट को हमने यहाँ डाल दिया और इसने फिर जाके यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया और कुछ पॉजिटिव वर्क डन भी दे रहा है, जो कि संभव नहीं है। ऐसा कहते हैं कौन? केल्विन प्लांक साहब। तो ये एक प्रकार से ये केल्विन प्लांक के स्टेटमेंट का वायलेशन है और ये हम पहले ही साबित कर चुके हैं केल्विन प्लांक जो स्टेटमेंट होता है वो यूनिवर्सल ट्रूथ है, वो गलत नहीं होता है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि ऐसा मानना कि इरिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी रिवर्सिबल से ज़्यादा हो सकती है, ऐसा कभी संभव नहीं है। अगर संभव हो गया तो भैया हम एक सिंगल रिजर्वायर से हम वर्क डन करा देंगे, इंजन चला देंगे, ठीक है। यानी कि बिना टेम्परेचर चेंज के, बिना हीट के रिजेक्शन के, बिना एटमॉस्फेयर में हीट के रिजेक्शन के हम साइकिल चला देंगे, यानी कि ऐसा हम कंटिन्यूअस साइकिल बना लेंगे, ठीक है, जो एक ही रिजर्वायर के बीच चलता रहे, यानी कि इनफाइनाइट समय तक चलता रहे, कभी वो वो इंजन क्या होगा, उसकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी, ठीक है, वो ज़िंदगी भर ऐसे ही चलते रहेगा, ऐसा हम इंजन बना पाएंगे, ठीक है। अगर इरिवर्सिबल का एफिशिएंसी रिवर्सिबल से ज़्यादा हो गया तो, जो कि हो भी नहीं करेगा, टेंशन कहाँ ले रहे हो, ठीक है। अब इसमें क्या आ गया भाई, तो इससे ये प्रूफ हो गया कि इरिवर्सिबल की एफिशिएंसी कभी भी ज़्यादा नहीं हो सकती है। अगर तुमने ज़्यादा मान लिया तो अभी मैंने उससे एक ऐसा इंजन बना के दिखा दिया जो कंटिन्यूअस वर्क डन देगा, ठीक है, एक ही से एनर्जी लेगा और कंटिन्यूअस एक वर्क डन देता रहेगा हमें, कभी वो स्टॉप नहीं होगा, ठीक है। यानी कि ऐसे की एफिशिएंसी भी हंड्रेड परसेंट हम ला सकते हैं, जो कि संभव नहीं है, ठीक है। हमने ऐसा करके दिखा दिया, तो ऐसा संभव नहीं, यानी कि हमको मानना पड़ेगा कि इरिवर्सिबल की एफिशिएंसी सदैव रिवर्सिबल से कम होगी, ठीक है, ज़्यादा नहीं हो सकती है। चलिए, ठीक है, अब एक और मैं प्रूफ करके दिखाता हूँ। एक और मैंने प्रूफ क्या बताया था भाई, तो एक और प्रूफ बताया था कि जितने भी रिवर्सिबल इंजन है जो सेम टेम्परेचर लिमिट के बीच काम करता है उसकी एफिशिएंसी सेम होती है, ठीक है। इसको भी करने के लिए मैं क्या करता हूँ भाई, तो पहले मैं कुछ अजम्पशंस लेता हूँ, पहले उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो मैंने कहा कि दो टेम्परेचर लिमिट लिया आप लोगों ने, ठीक है, उसके भी दो रिवर्सिबल इंजन, इस बार मैंने दोनों रिवर्सिबल इंजन ही चलाया, एक का नाम ई और एक का नाम ई डैश, ठीक है। दोनों जो है हायर टेम्परेचर से सेम एनर्जी क्यू ले रहा है, सेम हीट क्यू ले रहा है, ठीक है। और रिजेक्शन जो कर रहा है भाई, जाहिर सी बात है वर्क डन दोनों अलग अलग करेगा, दोनों इंजन अलग अलग है, एक डब्ल्यू वर्क डन कर रहा है, एक डब्ल्यू डैश वर्क डन कर रहा है, तो ये हीट रिजेक्शन भी अलग अलग होगा, ये क्यू आर रिजेक्शन कर रहा है और ये क्यू आर डैश रिजेक्शन कर रहा है, ये हमारा अजम्पशन है, ठीक है। और ये लोअर टेम्परेचर टी एल पे रिजेक्शन कर रहा है, ठीक है। और तुमने क्या मान लिया भाई, तुमने क्या दिया कि हम नहीं मानने को तैयार है कि दो जो रिवर्सिबल इंजन है उसकी एफिशिएंसी बराबर होगी, तो कहते हैं बराबर नहीं होगी तो क्या होगी, तो हो सकता है बड़ा हो, हो सकता है छोटा हो, कोई भी एक मान के चलो। अगर एक मानोगे दूसरा अपने आप माना जाएगा, क्योंकि ऐसे भी जनरल साइकिल है ना जी, जनरल ये इंजन है ना, कौन एच है कौन एच डैश है हम थोड़े ना जान रहे हैं, यानी किसी भी एक को माने दूसरा अपने आप माना गया, ठीक है। तो हम मान के चल रहे हैं कि एच, सॉरी जो ईटा एफिशिएंसी है, ई वाला जो का इंजन का एफिशिएंसी है वो ज़्यादा है किससे भाई, ई डैश वाले से, ठीक है। ऐसा हम मान के चल रहे हैं, यह हमारा अजम्पशन है। अगर ऐसा है तो, अगर ऐसा है तो, तो यहाँ पे एफिशिएंसी निकालो, एफिशिएंसी क्या होता है भाई, तो वर्क डन बाय हीट एडेड, ठीक है, वर्क डन बाय हीट एडेड, ठीक है। इफ इसका एफिशिएंसी निकालो तो इसका वर्क डन इतना है और इसमें हीट एडिशन जो हुआ वो भी क्यू ही हुआ, ठीक है। अब क्या करेंगे भाई, तो क्यू क्यू दोनों में नीचे नीचे, तो क्यू क्यू का हम क्या कर लेंगे, काट देंगे। तो यहाँ पे आ गया है कि वर्क डन बाई कौन सा भाई, तो ई वाला जो इंजन है उसके द्वारा वर्क डन जो होगा वो ई डैश वाला जो इंजन है उसके वर्क डन से सदैव ज़्यादा होगा, क्योंकि आपने अजम्पशन ऐसा माना है, ठीक है। तो ऐसा अजम्पशन माना तो सेम जैसे मैंने पिछला किया था उसी प्रकार से फिर से ठीक है, हम ऐसा इंजन बना सकते हैं जो केल्विन प्लांक लॉ को वायलेट कर जाएगा। ठीक है, हमने क्या किया भाई कि ये इसका एनर्जी जो ये हीट जो वर्क डन कर रहा है वो क्या है भाई, तो इसके वर्क डन से ज़्यादा है, तो इसके वर्क डन से ज़्यादा है, तो इसको आप जो एक्स्ट्रा वर्क डन उसको दे दो। ठीक है, कुछ ये अपने पास ले लेगा और कुछ एक्स्ट्रा बचेगा उसको रिजेक्ट कर देगा, रिजेक्ट ये वर्क डन आगे बढ़ाएगा, जिसको हम नेट वर्क डन करेंगे, जो कि कितना आ रहा है तो पॉजिटिव आ रहा है। ठीक है, अब इसने लिया तो ये क्या करें, तो यहाँ से क्यू डैश हीट को लिया और भाई यहाँ पर डब्ल्यू डैश ही दिए हो, तो डब्ल्यू डैश एनर्जी कंजर्वेशन तुम जान ही रहे हो कि जो डब्ल्यू डैश को अगर और डब्ल्यू डैश को और इसको अगर हम मिलाएंगे तो क्यू आने वाला है, क्योंकि इसी क्यू से टूट के ये बना है और ये बना है, तो जाहिर सी बात इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये आएगा। तो हमने वही कर लिया फिर से क्या कर लिया भाई, तो इसको हम यहाँ से क्यू डैश लिया है, यहाँ से डब्ल्यू डैश, यहाँ पे तीर गलत पड़ गया है, तो यहाँ पे तीर उल्टा दे दिया गया है, इधर से बढ़ेगा। ठीक है, तो डब्ल्यू डैश यदि हीट यहाँ से मिल जाता है उसको तो कितना एनर्जी निकालेगा भाई, तो क्यू एनर्जी निकालेगा, क्यू हीट निकालेगा, और इसी हीट को पलट के हम इस इंजन को दे देंगे, क्योंकि ये क्यू हीट ही चाहिए इसको डब्ल्यू वर्क डन करने के लिए। तो क्यू अगर दे देंगे तो क्यू आर निकालेगा, डब्ल्यू वर्क डन करके देगा, और क्यू जो डब्ल्यू वर्क डन होगा वो डब्ल्यू डैश से ज़्यादा होगा, तो फिर से हम इस इंजन में देंगे और फिर से इंजन चलेगा। ठीक है, यानी कंटिन्यूसली इंजन चलता रहेगा। यानी कि हमने फिर से एक ऐसा इंजन बना लिया है जो सेम रिजर्वायर यानी कि टी एल के साथ ही वर्क करके आपको कंटिन्यूस वर्क प्रोवाइड करके दे रहा है, जो कि संभव नहीं है। एक प्रकार से केल्विन प्लांक का क्या है, वायलेशन है। ठीक है, तो ऐसा मानना भी आपका गलत है, यानी कि आपको एक ही चीज़ मानना पड़ेगा, या तो रिवर्सिबल वाला जो वर्क डन है वो ज़्यादा होगा, या फिर दो, दो जो रिवर्सिबल इंजन्स होते हैं उसके बाद जो एफिशिएंसी होते हैं वो क्या होते हैं, सेम होते हैं। ठीक है, दो रिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी से क्या होती है भाई, तो सेम होती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए सरप्राइजिंग एलिमेंट इस वीडियो का वो है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ठीक है, कुछ नोट्स भी है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी है जो ईएससी और गेट के एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछा जाता है। ठीक है, सबसे पहला क्या है भाई, तो यहाँ तो जो हम पढ़े हैं वही है। क्या है भाई, पहला कि efficiency of a reversible engine depends only the temperature limit. ये और किन्हीं भी चीज़ों पर डिपेंड नहीं करता, और ये पता नहीं कितनी बार ये में पूछा गया ऑब्जेक्टिव वाले में। ठीक है, आगे भी पूछा जाएगा। ठीक है, क्या फिर से जान लीजिए कि एफिशिएंसी अगर रिवर्सिबल इंजन है और उसका टेम्परेचर लिमिट, यानी कि हायर टेम्परेचर और लोअर टेम्परेचर दोनों जो रिवर्सिबल जो रिजर्वायर है उसकी टेम्परेचर अगर वही सेम सेम है, ठीक है, तो उसकी एफिशिएंसी भी सेम सेम होगी। ठीक है, यानी कहने का मतलब ये भी हो गया कि रिवर्सिबल इंजन का जो इफिशियंसी होता है वो वर्किंग फ्लूइड पर डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, कि रिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी वर्किंग फ्लूइड पर डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, ये तो दो चीज़ याद रखना है, ये तो आता ही है। उसके बाद न्यूमेरिकल में ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। ठीक है, खासकर ईएससी के न्यूमेरिकल में, खैर दोनों में पूछा जाता है। ईएससी वाले न्यूमेरिकल में तो हू बहू पूछा जाता है एकदम सिम, चाहे न्यूमेरिकल आ जाके तो फॉर्मूला कई बार आया है ये। ठीक है, क्या है भाई, तो कहता है कि A series combination of two Carnot engine, दो Carnot इंजन इसका सीरीज कॉम्बिनेशन कर रहा है। सीरीज कॉम्बिनेशन का मतलब होता है एक से जो वर्क डन निकला उससे दूसरा काम कराओ, ठीक है, इस प्रकार से आगे बढ़ाओ। तो कह रहा है कि मतलब एक जो हीट रिजेक्ट किया ना वो अगले इंजन के लिए वो हीट का इनपुट हो, इस प्रकार से कहलाता है। वर्क नहीं हीट, सॉरी जो हीट रिजेक्ट कर रहा है वो दूसरे के लिए, ठीक है। अच्छा मैं बना देता हूँ, जैसे एक इंजन ने काम किया, यहाँ से हीट लिया उसने, क्यू क्यू लिया, ठीक है, ये रिजेक्ट किया, वर्क डन तो कुछ करके देगा ही, ठीक है, और इसने कोई क्यू डैश रिलीज किया, इससे फिर से एक आप इंजन चला लो, ये ई वन हुआ, ये ई टू हुआ, ठीक है, आप फिर से अगला इंजन चला लो, ठीक है, जो हीट रिजेक्ट कर रहा है उससे, तो इसको कहते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन। तो ऐसा कोई Carnot इंजन का सीरीज कॉम्बिनेशन है, ठीक है, a series combination of two Carnot's engine, दो एक पर चलते हैं, ढेर सारा भी हो सकता है, दो वाला पर जनरली क्वेश्चन आ रहा है, उस पर न्यूमेरिकल्स बनाना भी आसान होता है, फॉर्मूला भी आसान बनता है। तो कहता है a series combination of two Carnot engines operate between the temperatures T one and T two, ठीक है, हायर टेम्परेचर पर टी वन है और नीचे जो टेम्परेचर वो टी टू है, और इसके बीच ढेर सारा इंजन लगा हुआ है, ठीक है, ये अलग बर्डन दे रहा है, ये अलग दे रहा है, ये अलग दे रहा है। ऐसा हो टेम्परेचर लिमिट टी वन और टी टू हो, if the engines produce equal amount of work, ठीक है, और जो दोनों दो ही हम अभी यूज कर रहे हैं और दोनों को दोनों क्या कर रहा है, तो वर्क डन अगर आपको सेम दे रहा है, देन द इंटरमीडिएट टेम्परेचर, तो इंटरमीडिएट टेम्परेचर कितना होगा भाई, तो ये देखिए टी वन है, इसके नीचे एक काम किया, यहाँ पे एक रिजर्वायर है, और इसके नीचे फिर से एक काम किया टी टू पे, ठीक है। तो ये जो रिजर्वायर है, ये जो बीच वाला रिजर्वायर है, इसका टेम्परेचर टी एम कितना होगा ये आपको बताना है, ठीक है। यदि ये वर्क डन दे रहा है डब्ल्यू वन और ये वर्क डन दे रहा है डब्ल्यू टू, ठीक है, तो मीन टेम्परेचर कितना होगा ये हमको बताना है। या फिर डब्ल्यू वन खासकर ये जब दोनों दोनों वर्क क्या हो, बराबर हो, दोनों वर्क अगर बराबर हो तब जाके ये इंटरमीडिएट टेम्परेचर कितना होगा ये हमको बताना है। सीधे सीधे फॉर्मूला लगाइए, और वो फॉर्मूला क्या है भाई, तो T M equal to T one plus T two by two. अगर भाई दो सीरीज में लगा हुआ है, दोनों की आपको वर्क डन सेम दे रहा है, तो इंटरमीडिएट टेम्परेचर क्या होगा भाई, तो T one plus T two by two. लेकिन यदि इफिशियंसी सेम कह दे, क्या कह दे भाई, सेम कंडीशन, लेकिन क्या कह दे कि इफिशियंसी सेम है दोनों का, ठीक है, तो जो इंटरमीडिएट टेम्परेचर होगा कितना होगा भाई, तो under root T one into T two ये होगा, ठीक है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, तो इसको सदैव याद रखिएगा। प्रूफ हम लोग अगले वीडियो वगैरह में देखेंगे, फिलहाल तो हम लोग इसको याद रखें। और ईएससी और गेट का कोई एग्जाम का क्वेश्चन लगाओ, अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लो, उसको लगाओ, तब पता लगेगा कि मैंने जो पढ़ाया वो कितना यूजफुल है, ठीक है। वरना कुछ दिन के बाद लगाओगे तो भूल ही जाओगे तुम, फिर याद नहीं रहेगा कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा भी था। अभी कभी लगाओगे क्वेश्चन बड़ा होने लगा तो अपने आप समझ में यार यहाँ पे ये वाला कॉन्सेप्ट तो लग ही सकता है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग देखें थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर्स की, ठीक है, हम लोग केल्विन स्केल को देखेंगे, ये भी देखेंगे क्यों जो हीट रिजेक्शन होता है या ये जो एफिशिएंसी वगैरह होता है या कोई भी किसी के पास भी एनर्जी है तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर का, ऐसा क्यों होता है, ये भी चीज़ों को समझने वाले हैं, डेरिवेशन के थ्रू हम लोग देखने वाले हैं। काफ़ी डिटेल में काफ़ी ढंग का चीज़, सही चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए, यदि इस वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को, इस वीडियो में इतना ही था। Thank you very much.